Kewintech G S M सेवा में आपका स्वागत है। Kewintech G S M सेवा में आपका स्वागत है।
जी आज अब बात करेंगे गुजरात पैनल की। ये गुजरात पैनल लगा हुआ है, इस पे mobile starter का वायरिंग कैसे होगा। इसका बाहर ये मेन स्विच दिया होता है ऑन ऑफ करने का, ये स्टार्ट करने का और बंद करने का, मोटर बंद करने का। यहाँ से आप वोल्टेज चेक कर सकते हो तीनों फेस की, बी आर आर वाई तीनों जगह पे आप इसका वोल्टेज चेक कर सकते हो। ये दो मीटर लगे हुए हैं। तो देखते हैं कैसे वायरिंग होगा। आप यहाँ से ओपन करिए। थोड़ा सा पहले पैनल के बारे में बता देता हूँ। ये तीन कॉन्टेक्टर लगे हुए हैं, एक दो तीन। ये आपका ऑटो स्विच लगा होता है जो लाइट आने पे ऑटोमेटिक चलाता है। ये आपका टाइमर लगा हुआ है जो स्टार टू डेल्टा करता है। ये इसका सिटी कॉइल है जिससे लोड पता लगता है। नीचे यहाँ पे मोटर की वायर लगी हुई है। और ये सिटी कॉइल जो है ये आपको सप्लाई की वायर में डाल देनी है। अगर कई बार सप्लाई की वायर बड़ी होती है जिसमें पॉसिबल नहीं होता सिटी लगाना, तो आप मोटर की तार में भी डाल सकते हो। मोटर की तार में सिटी डालोगे तो एस एम एस में आपको जो मोटर का करंट है वो हाफ दिखाएगा। ये दोनों सफेद तार हैं, ये हरे बटन पे एक एक लगा दें दोनों पॉइंटों पे। ये mobile starter की दो काली तारें हैं जो कि लाल बटन के सीरीज होती हैं। सीरीज करने का मतलब है कि आपको एक वायर खोल लेना है, उसके साथ mobile starter की एक काली तार आपको लगा देनी है। इस पे काली तार लगा के आप इस पे टेप लगा दें, इसको अलग रख दें, और दूसरी काली तार जहां से आपने वायर हटाया वहां लगानी है आपको। ये तीन सप्लाई की वायर है, ये आपको सप्लाई में लगानी है। यहाँ पे तीन सप्लाई आ रही है, आप यहाँ तीनों तार लगा सकते हो। ये कॉन्टेक्टर के ऊपर यहाँ भी सप्लाई है, यहाँ भी तीनों तार लगा सकते हो। तो ये तीन तार आप सप्लाई में कहीं भी लगा सकते हो जहाँ आपको लगाना आसान रहे। ये मैं सप्लाई की तार इस ऑटो स्विच पे लगा रहा हूँ। आप ये तार कहीं भी सप्लाई में लगा सकते हो जहाँ भी आपको लगाना आसान हो।
है। अभी आपका पावर बंद हो गया है। अगर चालू पावर में आप सिम डालेंगे तो सिम कार्ड नहीं चलेगा। यानी अगर वो आप सामने से देखेंगे तो ये जो साइड है कट वाली, ये अंदर जाएगी और ये जो कनेक्शन वाला हिस्सा है सिम का ऊपर रहेगा, कंपनी का नाम है वो नीचे रहेगा।
ये जो है ये ऊपर रहेगा।
अभी जैसे मैं इसमें सिम कार्ड चेंज कर देता हूँ, ये लॉक होगी अंदर जाके। दूसरा इसका ये है, अगर आप सिम को उल्टा डालते हैं, जैसे ऐसे उल्टा डाला तो ये आपका लॉक नहीं होगा। जब ये सही डलेगा तभी लॉक होगा।
ये सप्लाई का स्विच ऊपर कर दे और ये ऑटो में कर दे दूसरा स्विच। ये दोनों स्विच आपको ऊपर करने हैं।
ये स्विच है, ये ऑन कर दें, दिख रही है, ये स्विच ऑन कर दे और अंदर का जो ऑटोमेटिक है, ये ऑटोमेटिक, ये ऑटो में है, इसे आप मैनुअल में कर दें, ये मैनुअल में रहेगा, ये मैनुअल में रहेगा। और ये आर पी दिखाएगा अभी। आर पी का मतलब होता है रिवर्स फेज। जब भी रिवर्स फेज दिखाए तो आपको mobile starter का लाल और नीला तार आपस में बदल देना है। ये दोनों तार आपस में चेंज कर दिए हैं। पहले रेड वायर इधर था, येलो इधर था, अभी येलो साइड में कर दिया, रेड बीच में कर दिया। तो अभी रिवर्स फेज नहीं आएगा, सप्लाई ऑन करनी है, कर दो जी। स्कैन, ये नेटवर्क आया है, फोर एटी सेवन वोल्टेज है।
gsm सेवा में आपका स्वागत है।
सुनो पहले,
मोटर बंद है। स्टार्टर ऑटो मोड में है।
सात दबा दो जी।
मोटर चालू है।
ये ओवरलोड आ रहा है। जब भी आप फर्स्ट टाइम लगाओगे तो ओवरलोड या ड्राई रन आ सकता है। तो
gsm सेवा में आपका स्वागत है। ओवरलोड के कारण मोटर बंद है।
स्टार दबाओ जी।
फॉल्ट रीसेट के लिए कृपया स्टार दबाएं।
रीसेट के लिए कृपया स्टार दबाएं। फॉल्ट को रीसेट कर दिया गया है।
अब आपको एक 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 दबाना है पांच बार। थोड़ा आराम से दबाओ और दबाओ, एक दो बार, चालू होगी।
मोटर चालू है।
पंप करंट सेटिंग के लिए सेट सेट लिखा रहा है, मतलब सेट करेगा ये। अभी क्या होगा कि मोटर का जो भी आपका लोड है उसके हिसाब से एक ऊपर का लोड ओवरलोड और एक नीचे का लोड ड्राई रन, दोनों लोड सेट हो जाएंगे और वो मैसेज में भी आएगा। वो आपकी मोटर सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है। मैसेज करना है star one one two two. अगर आपने पासवर्ड चेंज किया है तो यहाँ पे आपको नया पासवर्ड डालना है। उसके बाद आपको डायल करना है नाइन वन। उसके बाद वो मोबाइल नंबर जिस पे आपको एस एम एस चाहिए सेंड कर देना है। ये मैसेज सेंड होने के बाद आपका ये मैसेज आपको मोटर के नंबर पे सेंड करना है। मोटर के नंबर पे सेंड करने के बाद आपको मैसेज में जवाब आएगा कि आपका नंबर जुड़ गया है और बाकी सब डिटेल्स आपको आएंगी।
Kewintech G S M सेवा में आपका स्वागत है। मोटर चालू है।